Hello student, today I am going to teach you Geography chapter 2, the atmosphere. Atmosphere, what is atmosphere? The blanket of air that surround the earth is known as the atmosphere. Air का वो ब्लैंकेट मतलब कि हमारे अर्थ के, हमारी धरती के चारों तरफ जो एयर है, एयर का जो चादर है कह सकते हैं, हर जगह एयर ही है अर्थ के चारों तरफ, तो इसी को हम Atmosphere के नाम से जानते हैं। और ये करीब एक हज़ार किलोमीटर तक या एक थाउजेंड मतलब एक हज़ार किलोमीटर से भी ज़्यादा दूर तक ये अर्थ सरफेस से ज़्यादा दूर तक फैला हुआ है। यानी कि अर्थ सरफेस से एक हज़ार किलोमीटर से भी ज़्यादा दूर तक एयर जो है फैला हुआ है। Composition of the atmosphere, atmosphere जो है वो किस चीज़ से बनता है? तो एयर के कारण Atmosphere बनता है। और एयर क्या है? तो एयर जो है वो कई गैसेस का मिक्सचर है, जैसे कि नाइट्रोजन, इसमें एयर में नाइट्रोजन 78% होता है, ऑक्सीजन 21%, कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% एंड रिमेनिंग जो है यानी कि बाकी जो गैसेज हैं उनमें जीरो वो 0.97% में बाकी सारे गैसेज आ जाते हैं, जिनमें कि आर्गन, ओजोन और वाटर वेपर जो है प्रमुख है। तो अब हम एयर पॉल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे, एयर कैसे पॉल्यूट होता है। तो any undesirable change in the composition of air is known as air pollution. अभी देखा है एयर ऑफ कंपोजिशन, तो इनमें अगर कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये क्या है, 0.03% है। और कई सारे ऐसे जो गैसेज हैं जो कि ज़्यादा हो पॉल्यूशन ये वातावरण में, Atmosphere में यदि वो ज़्यादा मात्रा में बढ़ जाएं तो उसके कारण भी एयर जो है वो पॉल्यूट हो जाता है, प्रदूषित हो जाता है एयर, जिसको हम सांस नहीं ले सकते हैं। हमें सांस लेने के लिए जो है स्वच्छ एयर चाहिए, साफ़ सुथरा साफ़ एयर चाहिए। और यदि उसमें पॉल्यूशन हो तो वो हमारे लिए नुकसानदायक होता है, हमें कई तरह की श्वास संबंधी बीमारियां हो जाती है। तो जो एयर पॉल्यूशन कैसे होता है, तो फैक्ट्री से निकलने वाले जो धुएं होते हैं उनसे होता है। और किसी चीज़ को जब हम जलाते हैं या खासकर प्लास्टिक जब जब जलाते हैं तो जहरीली गैसें निकलती है जो कि वायुमंडल में यानी कि हवा में जाकर मिक्स हो जाती है और इससे एयर पॉल्यूशन होता है। गाड़ियों से निकलने वाले भी जो धुएँ होते हैं वो भी एयर पॉल्यूशन का मुख्य कारण है। पॉल्यूटेंट्स क्या होता है? तो substances that cause pollution are called pollutant. मतलब कि वो सबस्टांस, वो पदार्थ जो कि पॉल्यूशन का कारण बनते हैं, जिनकी वजह से पॉल्यूशन होता है, उन्हें पॉल्यूटेंट्स कहते हैं, यानी कि प्रदूषक कहते हैं। अब हम Atmosphere के लेयर के बारे में पढ़ेंगे। तो on the basis of composition, temperature and other properties, यानी कि कंपोजिशन और टेम्परेचर और जो अदर जो प्रॉपर्टीज हैं, तो उसके आधार पे Atmosphere को फाइव लेयर में डिवाइड किया गया है। पहला है ट्रोपोस्फेयर, दूसरा है स्ट्रेटोस्फेयर, तीसरा मीजोस्फेयर और चौथा थर्मोस्फेयर और जो अंतिम यानी कि पांचवा जो है वो एग्जोस्फेयर। तो हालाँकि ये जो लेयर हैं इनकी बाउंड्री को फिक्स नहीं किया जा सकता है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तो इसको गुण के आधार पे बांटा ही जा सकता है और ये फाइव पार्ट्स में बांटा बांटा गया है। तो सबसे जो पहला लेयर होता है वो क्या होता है? Atmosphere. सॉरी, Atmosphere का पांच लेयर, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। तो पहला लेयर ट्रोपोस्फेयर। तो ये जो ट्रोपोस्फेयर है ये लोएस्ट और डेंसेस्ट लेयर है Atmosphere का, जिस जो कि ट्रोपोस्फेयर के नाम से जाना जाता है। और यानी कि सबसे नीचे, यानी कि अर्थ सरफेस से आ, जुड़ा हुआ ये ट्रोपोस्फेयर है। और ये जो है ये लोएस्ट और डेंसेस्ट यानी कि सबसे घना है ये Atmosphere, और इसको हम ट्रोपोस्फेयर के नाम से जानते हैं। ये जो है ये ट्रोपोस्फेयर, ये अर्थ के बिल्कुल करीब है। तो ये जो है 18 किलोमीटर तक जो है एक्सटेंट है, फैला हुआ है इक्वेटर से 18 किलोमीटर तक। इक्वेटर, यहाँ इक्वेटर से 18 किलोमीटर तक जो है ये फैला हुआ है ट्रोपोस्फेयर। और पोल्स पे, नॉर्थ पोल से ये ओनली 8 किलोमीटर तक ही है। नॉर्थ पोल पे अगर देखें, नॉर्थ पोल से 8 किलोमीटर तक और इक्वेटर से 18 किलोमीटर तक ट्रोपोस्फेयर फैला हुआ है। इसके जस्ट ऊपर है स्ट्रेटोस्फेयर। तो ये जो स्ट्रेटोस्फेयर है तो ये ट्रोपोस्फेयर के जस्ट ऊपर है और ये करीब 50 किलोमीटर तक अर्थ सरफेस से 50 किलोमीटर ऊपर में ये है, ऊपर तक है, यहाँ से यहाँ तक। अर्थ सरफेस से, अर्थ सरफेस यहाँ है और यहाँ से यहाँ तक क्या है, 50 किलोमीटर तक ये क्या है, स्ट्रेटोस्फेयर है। और स्ट्रेटोस्फेयर का ही एक पार्ट है जिसे ओजोनोस्फेयर कहा जाता है। और ओजोनोस्फेयर में ही इनके ओजोनोस्फेयर जो है वो ओजोन से बना हुआ है। और ओजोन क्या है, तो ओजोन जो है वो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज जो होते हैं, जो कि सन से आते हैं, यानी सूरज से जो पराबैंगनी किरणें निकलती हैं, वो बहुत ही डायरेक्ट यदि वो स्किन पे पड़े तो उसे स्किन डिजीजेज यानी कि त्वचा संबंधी बीमारियाँ हो सकती है। तो उसी को शुद्ध करके उस हार्मफुल जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं, यानी कि जो नुकसानदायक जो पराबैंगनी किरणें हैं, तो उनको छान करके और धरती पे भेजती है और सन को, धूप को भेजती है। तो उसके बाद ये जो है, मतलब ये जो धूप होते हैं, तो ये इससे कोई बीमारियाँ नहीं होती हैं। लेकिन पॉल्यूशन के कारण हमने इतना पॉल्यूशन कर दिया है, पूरे मानव जाति जो है वो पॉल्यूशन की कारक है। पॉल्यूशन उत्पन्न करने में ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और इतनी पॉल्यूशन हमने कर दिया है कि उस ओजोन में क्या हो गया है कि छिद्र हो गया है और वो जो छिद्र है वो बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि अभी जब लॉकडाउन पूरे विश्व में हो गया कोरोना के कारण, कोविड नाइन्टीन के कारण जब पूरे विश्व में लॉकडाउन हुआ, तो इस वजह से ओजोन जो है, ओजोन जो लेयर है वो तेज़ी से अपने आप को हील कर रहा है, यानी कि वो जो छिद्र है उसको तेज़ी से भर रहा है। अब थर्ड है, तीसरा है मीजोस्फेयर। तो मीजोस्फेयर जो है अर्थ सरफेस से 80 किलोमीटर तक ये है, ये जस्ट स्ट्रेटोस्फेयर के ऊपर आता है और ये 80 किलोमीटर तक फैला हुआ है अर्थ सरफेस से। और इसका जो टेम्परेचर है एल्टीट्यूड के साथ डिक्रीज भी होता है, घटता भी है और ऊंचाई के साथ साथ घटता है और ये माइनस एटी फाइव डिग्री तक भी पहुंच जाता है। तो मीटियोर जो है, मीटियोर यदि इस मीजोस्फेयर में एंटर करता है तो ये जल जाता है, बर्न हो जाता है। उसके बाद मीजोस्फेयर के जस्ट बाद आता है थर्मोस्फेयर। तो थर्मोस्फेयर जो है, मीजोस्फेयर के जस्ट ऊपर थर्मोस्फेयर है और ये थर्मोस्फेयर अर्थ सरफेस से forty four hundred fifty kilometre तक, यानी कि 80 किलोमीटर और 450 किलोमीटर के बीच में थर्मोस्फेयर जो है वो पाया जाता है।
तो इसका जो टेम्परेचर जो है, यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो जैसे जैसे एल्टीट्यूड होता है वैसे एल्टीट्यूड के साथ जो है टेम्परेचर राइजेज होता है, यानी कि बढ़ते जाता है। उसके बाद है एग्जॉस्फेयर। तो एग्जॉस्फेयर जो है ये आउटर मोस्ट यानी कि सबसे बाहरी जो लेयर है Atmosphere का वो एग्जॉस्फेयर कहलाता है। और इसका जो अपर जो लेयर है तो वो आउटर स्पेस यानी कि जो अंतरिक्ष है उसके साथ मर्ज हो जाता है, मिल जाता है। और इसका जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ही ज़्यादा हाई होता है। तो Atmosphere में जो है there is a layer in the atmosphere in which molecules of atmospheric gases are broken into charge particle called ions. तो Atmosphere में एक और लेयर होता है जो कि एटमॉस्फेरिक गैसेस का मॉलिक्यूल्स होता है और ये जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ये चार्ज पार्टिकल्स में टूट जाते हैं और इनको आयंस कहते हैं। और ये जो आयंस है, आयंस से जो बना हुआ लेयर होता है वो आयनोस्फेयर कहलाता है। ये जो है ये रिफ्लेक्ट होता है और फिर वापस ये भेज भी देता है। और रेडियो वेव्स जो हैं, रेडियो वेव्स जो है वो अर्थ की तरफ आते हैं और ये रेडियो ट्रांसमिशन में ये जो आयनोस्फेयर है, आयंस, ये हेल्प करता है। तो ये जो आयनोस्फेयर है ये 50 किलोमीटर से स्टार्ट होकर के 1000 किलोमीटर तक ये या उसके ऊपर तक ये पाया जाता है, यानी कि 50 किलोमीटर यानी यहाँ से स्टार्ट होता है और ये यहाँ से भी और आगे तक पाया जाता है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे weather एंड climate के बारे में। तो weather और climate दोनों में क्या अंतर है? तो the term weather means the state of the atmosphere at a particular place at a particular time. Weather क्या होता है? तो ये जो है Atmosphere का ही एक ऐसा रूप है जो कि किसी पर्टिकुलर प्लेस पे, मतलब किसी एक निश्चित जगह पे किसी निश्चित समय पे होता है। यानी कि weather जो है वो चेंज होते रहता है, डे दिन में ही कई बार वो चेंज हो सकता है। Climate क्या होता है? तो climate of a place is the average weather of the place. किसी प्लेस का जो जलवायु है, climate के अंदर जलवायु होता है, तो जलवायु जो है वो क्या है? तो ये एक एवरेज weather है जो कि किसी प्लेस पे कुछ निश्चित टाइम के लिए रहता है। तो in the other word climate is the regular pattern of weather condition at a place over a period of time. यानी कि एक ये समय, ये पीरियड ऑफ टाइम के लिए, यानी कि कुछ समय के लिए रहता है, एक निश्चित समय के लिए इसका एक पीरियड होता है कि इतने से इतने समय तक जो है climate होगा, ऐसा climate रहेगा, ऐसा climate होगा।
तो ये weather क्या होता है? Weather day to day change हो सकता है, आवर टू आवर चेंज हो सकता है, लेकिन climate जो होता है वो एक पीरियड ऑफ टाइम के लिए चेंज होता है। तो इनकमिंग सोलर रेडिएशन और इंसोलेशन, ये क्या है? तो solar energy received by the earth is called incoming solar radiation और इंसोलेशन। तो जो सोलर एनर्जी है वो अर्थ के द्वारा, जो भी सोलर एनर्जी जो सौर ऊर्जा अर्थ के द्वारा द्वारा जो रिसीव की जाती है तो उसको इनकमिंग सोलर रेडिएशन या फिर इंसोलेशन कहते हैं। हम green house effect and global warming के बारे में पढ़ेंगे। green house effect और global warming क्या है? तो green house effect जो है, solar energy heats up the earth surface. क्या है? सोलर जो एनर्जी है, सौर ऊर्जा जो है वो क्या करती है? अर्थ के सरफेस को, अर्थ का जो सतह है, पृथ्वी के सतह को वो हीट करती है, गर्म करती है। और जब एक बार अर्थ सरफेस जो है गर्म हो जाता है तो उसके बाद वापस उस गर्मी को, उस, उस हीट को वो रेडिएट करता है, यानी कि वो फिर उस हीट को वो वापस धीरे धीरे भेजता है। तो ये जो heat, much of this radiated heat is reflected toward the earth, और ये जो हीट है ये इसमें से ये जो अधिकतर जो रेडिएटेड हीट है तो ये अर्थ की ओर जो है वो रिफ्लेक्ट होता है और उसके बाद ये जो हीट है ये ट्रैप्ड हो जाता है, ये हीट बाहर वातावरण से बाहर नहीं जा पाता है और इसी को हम green house effect के नाम से जानते हैं। और ये कौन से, ये जो रेडिएटेड हीट है तो ये कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड जो कि Atmosphere में जो प्रेजेंट है, तो उसके द्वारा ये जो हीट है ये रेडिएट किया जाता है, रिफ्लेक्ट किया जाता है अर्थ की ओर, और ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है वापस इस हीट को अर्थ की ओर भेजता है और इस तरह से जो हीट है वो ट्रैप्ड हो जाता है। इसलिए यदि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा Atmosphere में ज़्यादा हो तो गर्मी जो है वो ज़्यादा लगती है और ये जो है इस हीट को ट्रैप करना, ये जो हीट है वातावरण से, जैसे सूरज से धरती पे जो गर्मी आई तो इसके कारण धरती गर्म हो गया और उसके बाद वो जो गर्मी है धीरे धीरे वो वापस फिर से वो रेडिएट होती है, वापस से फिर से वो धीरे धीरे धरती से निकलने लगती है। तो इस वजह से क्या होता है, धरती ठंडी होने लगती है। लेकिन वही जो गर्मी है वो कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा, यदि बहुत ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड हो तो उसके द्वारा ये जो हीट है ये ट्रैप कर लिया जाता है, यानी कि इसको रोक दिया जाता है और इसी को हम लोग green house effect के नाम से जानते हैं। तो global warming क्या है? Global warming भी इसी वजह से होता है, green house effect के कारण ही होता है। तो जो green house effect जो है वो धीरे धीरे बढ़ते जाता है और इसके कारण जो ग्लोबल जो टेम्परेचर है, यानी कि जो वैश्विक तापमान, पूरे विश्व का जो तापमान है वो इंक्रीज हो जाता है। इसी को हम global warming कहते हैं। तो global warming का क्या कारण है? Green house effect. Green house effect क्यों होता है? तो यदि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा हो तो वो हीट को बाहर जाने ही नहीं देगी और वो जो हीट है वो अर्थ के वायुमंडल में ही ट्रैप होकर के रह जाएगा। इसके कारण जो धरती का जो तापमान है, धरती में जो तापमान है तो वो जो है वायुमंडल का जो तापमान वो इंक्रीज ही होगा, धीरे धीरे इंक्रीज होगा और ये पूरे विश्व के तापमान को इंक्रीज कर देगा, बढ़ा देगा और यही global warming बन जाएगा, यानी कि वैश्विक तापमान पूरे विश्व के तापमान को बढ़ा देगा।